हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का science and fun पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज के इस सेशन के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप मैथ शुरू कर रहे हो तो कौन सा टॉपिक अब आपके सिलेबस में नहीं है। तो जो डिलीटेड सिलेबस है आज हम उस पर रोशनी डालेंगे, क्योंकि जैसे टेंथ के अंदर आप परेशान थे कि सर ये वाला आ रहा है या नहीं आ रहा, जब भी मैं लाइव क्लास लेता था तो बच्चा कहता सर ये आउट ऑफ सिलेबस है, सर सेंट्रोइड नहीं आएगा, जबकि सेंट्रोइड का क्वेश्चन भी आया था। तो कहीं ना कहीं क्लैरिटी नहीं रहती। एक बच्चे के कहने पर या एक एक व्हाट्सएप मैसेज के जरिए आप लोग इतना इन्फ्लुएंस हो जाते हो कि जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है उसको डिलीटेड मान के छोड़ देते हो, या एक मुश्किल टॉपिक जो आपका दिन, हफ्ता, महीना खराब कर देता है और वो डिलीटेड होता है और फिर आपका टाइम वेस्ट हो जाता है। तो मैं आपको कहूंगा आपने अपनी NCERT खोल लेनी है और आपने कंटेंट पेज पर आकर मार्क कर लेना है कि कौन से एक्सरसाइज आपकी डिलीटेड है। ऑल्दो अब कुछ जो नई NCERTs आ रही हैं उसके अंदर ऑलरेडी डिलीटेड सिलेबस ही दिया हुआ है, मतलब सिर्फ रिड्यूस सिलेबस है, डिलीटेड पोर्शन हटा दिया गया है। लेकिन most of the book vendors अभी भी पुरानी किताबें बेच रहे हैं जिसके अंदर पूरा का पूरा सिलेबस है। तो बेटा एक क्लैरिटी के लिए कि हम क्या पढ़ने वाले हैं, बहुत जल्द हमारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी वाईटी पर, यानी इस प्लेटफॉर्म पर, जहां पर मैं आपको कंप्लीट लेक्चर्स दूंगा हर एक टॉपिक के। ऑल दो हमारे पेड बैचेस शुरू हो चुके हैं जिसके अंदर हमने पहला चैप्टर शुरू भी कर लिया है और तीन चार एक्सरसाइज हो भी गई हैं। तो वहां तो ऑल्टरनेट डेज लाइव क्लासेस होंगी विद अ प्योर मेंटोरशिप, लेकिन वाईटी पे भी क्लासेस स्टार्ट होने वाली है। दोनों ही सूरतों के अंदर हमको सिलेबस जानना बहुत जरूरी है। तो आज के सेशन के अंदर आ, मैं आपको बताऊंगा रिड्यूस सिलेबस क्या है 2023 2024 11th mathematics का। तो शुरू करते हैं। पूरे का पूरा जो हमारा NCERT का करिकुलम है, मैथ्स का करिकुलम है, और ये अप्लाइड मैथमेटिक्स नहीं है, ये कोर मैथमेटिक्स के बारे में बता रहा हूं, ये ध्यान रखना। तो इसके अंदर प्यारे बच्चों हमको देखना पड़ेगा, सबसे पहला आता है हमारा सेट्स एंड फंक्शन, फिर आता है algebra, coordinate geometry, calculus and stats and probability. यानी नाइन टेंथ में जितनी ज्योमेट्री पढ़नी थी पढ़ ली, अब यहाँ पर कोई भी प्रकार की ज्योमेट्री नहीं है, ना ट्रायंगल ना सर्कल, ऐसा कुछ भी पढ़ाई आपको यहाँ पर नहीं पढ़नी। जो भी होगी प्रैक्टिकल नेचर की पढ़ाई होगी जो आपके जीवन में या साइंस में या कॉमर्स में लगाई जाती है, ठीक है ना। तो ये पीरियड और मार्क्स अलॉटेड किए गए हैं। अभी इतना डीपली हम बात नहीं करेंगे, अभी हम बात करेंगे सिर्फ एक्सरसाइज डिलीशन की। तो पहले जो आपका टॉपिक है वो है sets and relation and function. ये दो दो चैप्टर हैं, chapter number one and chapter number two. तो chapter number one and chapter number two में से आपका कुछ भी डिलीटेड नहीं है, नो डिलीशन। ऑल्दो यहां पर देखा जाए तो सब्ट्रैक्शन नाम का एक टॉपिक डिलीटेड होता है, लेकिन मैं बच्चों को कहता हूं कि वो इतना आसान है और इतना छोटा है कि उसको छोड़ना नहीं चाहिए और वो आगे बहुत काम आने वाला है। तो मैं आपको एक एडवाइस दूंगा कि कुछ भी डिलीशन नहीं है। कई बच्चे बोलेंगे कि सर 1.5 एक्सरसाइज जिसके अंदर सब्ट्रैक्शन का पोर्शन है वो वाला डिलीटेड है, बिल्कुल डिलीटेड है, लेकिन वो इतना आसान है और इतना इंपॉर्टेंट है कि वो आपको नहीं छोड़ना चाहिए। और रिलेशन एंड फंक्शन में से भी कुछ भी डिलीशन नहीं है। ये दोनों टॉपिक अगले साल पहला चैप्टर बन जाएंगे ट्वेल्थ में, उसका नाम भी होगा रिलेशन एंड फंक्शन। तो this is the Baahubali the beginning and वहां आएगा Baahubali the conclusion. Important topic है, मिस नहीं करना है। फिर आता है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में वैसे तो सब कुछ पढ़ना चाहिए, लेकिन एक छोटा सा टॉपिक है जिसको बोलते हैं बेटा जनरल सॉल्यूशन। क्या है बेटा? जनरल सॉल्यूशन आपका आउट ऑफ सिलेबस है, ये आपका डिलीटेड है और ये आपको पाया जाएगा 3.2 एक्सरसाइज के कुछ पोर्शन के अंदर, 3.4 एक्सरसाइज के आ, 3.2 में ही है, 3.2 के कुछ पोर्शन के अंदर ये वाला टॉपिक आपका बिल्कुल डिलीटेड पाया जाता है। ठीक है जी, मतलब अभी आप टॉपिक ही लिख लो क्योंकि ना जगह जगह आपको दिखाई देगा, 3.2 में भी दिखेगा, 3.4 में भी दिखेगा। तो ये टॉपिक है जनरल सॉल्यूशन करके, जब आप इस चैप्टर पहुंचोगे तो क्लियर कट दिखाई देगा जनरल सॉल्यूशन। आपको वो नहीं पढ़ना, प्रिंसिपल सॉल्यूशन पढ़ना है, बाकी पूरा का पूरा चैप्टर आपका सिलेबस में है, सिर्फ जनरल सॉल्यूशन रिलेटेड है। और अगर आप ये नहीं भी पढ़ोगे तो दौड़ेगा। ठीक है जी, ये पूरा चैप्टर का समराइजेशन यहाँ दिया हुआ है, अभी कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा। फिर आता है कॉम्प्लेक्स नंबर। इससे पहले एक चैप्टर नंबर फोर है बच्चों, अगर आपके पास पुरानी बुक है तो चैप्टर फोर होगा प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन। ये चैप्टर पूरा का पूरा डिलीटेड हो चुका है, पूरा का पूरा डिलीटेड है। ठीक है जी, फिर आता है चैप्टर नंबर फाइव, ये कोई डिलीशन नहीं है यहाँ पर, नो डिलीशन। ठीक है जी, एक छोटा सा टॉपिक है जिसको हम बोलते हैं आर्ग्यूमेंट, जिसको कहते हैं हम आर्ग्यूमेंट, या आप कह सकते हो पोलर फॉर्म, इसी से ही निकलती है। सिर्फ ये ही आपका डिलीशन है, सिर्फ यही डिलीटेड है। तो मैं मान के चलूंगा कि कोई डिलीशन नहीं, क्योंकि एक छोटा सा पॉइंट डिलीटेड है। मैं तो बच्चों को वो भी पूरा पढ़ा देता हूँ, ठीक है जी, क्योंकि वो ट्रिग्नोमेट्री ही बेस्ड है, कोई दिक्कत नहीं है, मुश्किल नहीं है। फिर आता है लीनियर इनइक्वालिटीज में ग्राफ डिलीटेड है। ग्राफ क्या है? डिलीट। बेटा देखो सिंपल सी बात है, हमारी जो इलेवेंथ क्लास है वो बेस क्लास बनेगी ट्वेल्थ के लिए। और मैं हर एक बच्चे को कहता हूं कि यहाँ पर जो छोड़े हुए टॉपिक है वो भी कर लेने चाहिए, नॉट एवरी लेकिन मोस्टली। तो जैसे लीनियर, ये जो है टॉपिक लीनियर इनइक्वालिटीज, यहाँ पर ग्राफ टॉपिक आपका डिलीटेड है। अब ग्राफ टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट पोर्शन बनाएगा, एक पूरा चैप्टर बना देगा ट्वेल्थ में एलपीपी। तो आई एडवाइस, एडवाइस मेरी ये है कि डोंट लीव इट, इसको मत छोड़ो, इसको कर लेना। ग्राफ का टॉपिक है, एक क्लास का टॉपिक है, मैं यहां कराऊंगा, आप भी कर लेना, ठीक है जी। फिर आता है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, इसके अंदर कोई भी डिलीशन नहीं है, होता तो भी मैं आपको रिकमेंड करता। बाइनोमियल थ्योरम अगला चैप्टर नंबर एट, चैप्टर नंबर एट में आपको ओनली एट पॉइंट वन करनी है, रेस्ट डिलीटेड, रेस्ट आपका पोर्शन डिलीटेड रहेगा, सिर्फ एट पॉइंट वन एक्सरसाइज करनी है। और कुछ साल पहले यानी दो साल पहले तो एट पॉइंट वन भी नहीं आती थी, अचानक से एट पॉइंट वन आनी शुरू हो गई और अब एट पॉइंट वन के बाद का कुछ भी यहाँ पर टॉपिक नहीं है। तो वन टू एट में समझ में आ गया। चैप्टर वन में कुछ डिलीशन नहीं है, चैप्टर टू कुछ डिलीशन नहीं है, chapter three general solution, chapter four पूरा deleted, chapter five polar form argument, chapter six graph, chapter seven no deletion, chapter eight only eight point one is coming, rest is deleted, ठीक है जी। सीक्वेंस एंड सीरीज के अंदर नाइन पॉइंट फोर आपकी डिलीटेड रहेगी। स्पेशल सीक्वेंस, स्पेशल सीक्वेंस नाम का टॉपिक होगा इस चैप्टर के अंदर। जैसे कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में ही बताया था, एपी और जीपी आता है, arithmetic progression and geometric progression, वो दोनों है, लेकिन नाइन पॉइंट फोर एक्सरसाइज आपकी डिलीटेड है एज पर CBSE. लेकिन कुछ प्राइवेट स्कूल्स इसमें एपी भी हटा देते हैं। देखो क्या होता है यहाँ पर ना, कुछ प्राइवेट इन्फ्लुएंस भी होता है। CBSE तो कहते हैं कि ये नहीं आएगा। अब हो सकता है, अभी मैं बताऊं, last year most of the school ने ग्राफ दिए थे, कह रहे ग्राफ सीखो, और मोस्ट ऑफ द स्कूल्स ने यहां पर बेटा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन ही हटा दिया था। क्यों? कह रहे पहले सीख तो लिया आपने, समझ रहे हो, वही सेम क्वेश्चन है, डिट्टो, कुछ नया नहीं आएगा। तो वहां पर एपी को डिलीट कर देते हैं। लेकिन आप अपने स्कूल से बात करना, मैं आपका यहाँ पे CBSE ओरिएंटेड सिलेबस डिस्कस कर रहा हूँ। स्ट्रेट लाइन नो डिलीशन, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आगे ट्वेल्थ में जाकर पहाड़ बन जाएगा। कोनिक सेक्शन नो डिलीशन, कुछ भी डिलीशन नहीं है बेटा यहाँ पर। कई स्कूल्स में इसकी मिसलेनियस एक्सरसाइज काट देते हैं, बिल्कुल। Introduction to three D no deletion, कोई डिलीशन नहीं है। हाँ, एक चैप्टर नंबर इलेवन रहा होगा आपका, जिसके अंदर आपको रीजनिंग वाला, मैथमेटिकल रीजनिंग वाला एक चैप्टर होगा एम आर, पुरानी बुक्स में, इसको आप पूरा का पूरा डिलीट कर दें, फुली डिलीटेड। तो दो चैप्टर पूरे डिलीट हुए हैं, चैप्टर फोर और मैथमेटिकल रीजनिंग। इस पेज में कुछ भी डिलीशन नहीं है। चैप्टर टेन, इलेवन, ट्वेल्व कोई भी डिलीशन नहीं है। चैप्टर थर्टीन नो डिलीशन, होता तो भी कराता, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था। ये सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा पूरे इलेवेंथ स्टैंडर्ड का एक ट्रिग्नोमेट्री और एक लिमिट्स एंड डेरिवेटिव, मुश्किल नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत है ट्वेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से, कैलकुलस का है। फिर स्टैट्स के अंदर, स्टैटिस्टिक्स के अंदर कोई भी डिलीशन वैसे तो नहीं है, लेकिन मोस्ट ऑफ द स्कूल इसमें से कुछ ना कुछ डिलीट करा देते हैं। वैसे देखा जाए तो सब कुछ ही इसके अंदर गिवन है, ये सारा का सारा आपको करना ही पड़ता है। फिर आती है बात प्रोबेबिलिटी की, कोई भी डिलीशन नहीं है। तो अगर आप <laughs> मॉरल ऑफ द स्टोरी देखो तो इलेवेंथ क्लास सबसे इंपॉर्टेंट क्लास मानी जा रही है, आपको सब कुछ करना चाहिए। और मैं अपने पेड बैचेस के अंदर जो कि शुरू हो चुका है उसके अंदर हर एक चीज कराऊंगा, हर एक चीज। पहले तो मैं एक ब्रिज बनाऊंगा कि इलेवेंथ स्टैंडर्ड से, सॉरी टेंथ स्टैंडर्ड से आप इलेवेंथ में आ रहे हो तो आपको टेंथ का क्या-क्या लेकर आना है, ओरिएंटेशन, बेसिक, हर एक चैप्टर के पीछे अगर बेस लगा तो पहले बेस समझाऊंगा। फिर इलेवेंथ का कोई भी टॉपिक मैं नहीं छोड़ने वाला, जितने आगे मैं डिलीशन लिखे, हाँ मैं पीएमआई नहीं कराऊंगा पेड बैचेस के अंदर, मैं उसके बाद मैथमेटिकल रीजनिंग चैप्टर नहीं, जो पूरा डिलीटेड है उसको नहीं कराऊंगा, और वो आगे कहीं इस्तेमाल भी नहीं होने, वो आगे टेंथ में ट्वेल्थ में कहीं इस्तेमाल भी नहीं होंगे। लेकिन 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 जो टॉपिक जैसे ग्राफ हो गया, पोलर फॉर्म हो गया, जैसे आपका जनरल सॉल्यूशन हो गया, ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। इनको सब्ट्रैक्शन ऑफ सेट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इनको मैं डिलीट मानता ही नहीं हूं, ये तो बच्चों को सिखाया जाना चाहिए, ठीक है जी। तो ऐसे ही मैं यूट्यूब पे भी कोशिश करूंगा कि यहाँ पर भी आपको सारा पार्ट पढ़ाऊं, ठीक है जी। लेकिन यूट्यूब की जनता कमेंट कर करके ना <laughs> दिक्कत डाल देती है कि सर ये तो डिलीटेड आप क्यों पढ़ा रहे हो, ठीक है ना, जबकि इंपॉर्टेंस लेवल आप नहीं समझ रहे हो, ठीक है ना। तो बहुत जल्द हमारी वाईटी पे भी क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं और हमारा पेड बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। नहीं खरीदा भैया जाके खरीद लो, नॉमिनल प्राइस है, पूरे साल लाइव लेक्चर आएंगे। पी सी एम अकाउंट्स, कॉमर्स वाले हो तो कॉमर्स का कोर्स, साइंस वाले हो तो साइंस का कोर्स, और अगर अभी कुछ नहीं पता कि कौन सा लेना है तो एटलीस्ट मैथ स्टार्ट कर सकते हो, कॉमर्स का लेके साइंस का लेके, फिर दोनों का प्राइस सेम है तो आप कॉमर्स से साइंस, साइंस से कॉमर्स पे स्विच कर सकते हो बहुत आसानी से, एक कॉल दूरी पर है, ठीक है जी। तो मिलेंगे आपसे पेड बैचेस में भी और वाईटी सेक्शन में भी। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.